hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका remedies and recipes for you में। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कोचई पत्ता की कढ़ी। कोचई पत्ता की कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कोचई के कुछ पत्ते लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और मैं यहाँ पे थोड़ा सा बेसन ले रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और इसका हम यहाँ पे घोल बनाएंगे। तो घोल बनाने के लिए मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ इसमें। हमें बेसन के घोल को ना तो ज़्यादा पतला करना है और ना ही बहुत गाढ़ा, हमें इसी तरीके से बेसन के घोल को रखना है। तो अब हम बेसन के घोल को इस पत्ते के ऊपर लगाएंगे। एक पत्ते में पूरा बेसन लग गया है तो इसके ऊपर हम दूसरा पत्ता भी रख देते हैं और उस दूसरे पत्ते के ऊपर भी हम बेसन लगा देंगे। और अब हम इस पत्ते को फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए भी हम इसके ऊपर बेसन लगाते जाएंगे। इन दोनों पत्तों पर हमने बेसन लगाकर फोल्ड कर लिया है और बाकी बचे पत्तों पर भी हम बेसन लगाकर फोल्ड कर लेंगे और इसे हम भाप में पकाएंगे। तो पकाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और मैं यहाँ पे एक थाली ले रही हूँ। इस पे मैंने घी लगा लिया है। आप तेल भी घी भी जो भी है लगा सकते हैं। आप कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हैं जिससे आप भाप के ज़रिए इसे पका सकें। तो अब हम फाइनली इसमें अपने पत्तों को, लपेटे हुए पत्तों को इसमें हम रख देते हैं और इसे हम ढक्कन से ढक देते हैं जिससे ये भाप से पक जाए। मैं इसे पकने के लिए 10 मिनट के लिए रख रही हूँ। उसके बाद हम इसे खोल करके देख लेंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं और इसे हम खोल कर देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से बिल्कुल पक चुके हैं। इसे मैं आपको निकाल कर भी दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। बेसन भी पूरी तरीके से पक चुका है। अब हम इसे पीसेस में कट कर लेते हैं। हमने इसे पीसेस में कट कर लिया है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई गैस पे चढ़ा दिया है और ऑयल भी हमारा गर्म हो गया है। तो एक एक करके हम इसमें कोचई पत्ता के पीसेस को डाल देते हैं और फ्राई कर लेते हैं। इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है, बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहने देना है, क्योंकि कई कोचई पत्ते जो है खुजली करते हैं। जैसे ही आप उसे खाएंगे तो खाने के बाद मुंह में खुजली होता है, जैसे कि जिमीकंद में होता है, उसी प्रकार से कुछ कोचई पत्ते जो है खुजली करते हैं मुंह में। तो इसीलिए हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि बिल्कुल भी खुजलाहट ना हो और खाने में बहुत ही टेस्टी लगे।
ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और बाकी बचे पीसेस को भी मैं फ्राई करूँगी। बाकी बचे पीसेस को भी मैं इसमें डाल देती हूँ और इसे भी मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। तो ये भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं और अब हम इसकी सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने इसी कढ़ाई में kochai Patta फ्राई किया है और इसी कढ़ाई में मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और इसमें मैं सरसों डाल रही हूँ। आप इसमें कढ़ी पत्ता भी डाल दें, मेरे पास फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। मैं इसमें डाल रही हूँ कटे हुए प्याज। प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ कटे हुए टमाटर और अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर मैं इसमें डाल रही हूँ। और अब हम इसे ढक देते हैं और थोड़ी देर के लिए पकने देते हैं। तो अब हम इसका ढक्कन निकाल कर देख लेते हैं कि मसाले पके हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं मसाले बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। हम इन मसालों को चम्मच चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे थोड़ी देर पका लेते हैं। ये मसाले बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं तो इसमें मैं डाल रही हूँ मही। मही में मुझे थोड़ा सा खट्टा कम लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा दही डाल रही हूँ। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बेसन का पतला घोल और इसमें मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। तो अब हम इसमें उबाल आने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हैं उबाल आने शुरू हो गए हैं और इसमें हम अपने फ्राई किए हुए kochai Patta के पीसेस को हम इसमें डाल देते हैं। लास्ट में हम इसे डालेंगे और इसे हम थोड़ी देर पका लेते हैं जिससे ये पीसेस जो है अच्छे से पक जाएं। दोस्तों, kochai patta की कढ़ी फाइनली बनकर के तैयार हो गई है और इसे मैंने एक बाउल में सर्व कर लिया है। दोस्तों, kochai patta की कढ़ी बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगता है खाने में, तो एक बार ज़रूर बनाइए kochai patta की कढ़ी इस तरीके से और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।